जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel gs Magnet में। तो जैसा कि आज के इस सेशन में हम लोग जो आप सभी का बिहार पुलिस मद्य निषेध छः सौ नवासी पदों के लिए जो आपका एग्जाम डेट यानी कि परीक्षा सात मई को होने वाला है, यानी कि सात मई को आपसे यानी कि बिहार पुलिस मद्य निषेध छः सौ नवासी सीटों के लिए एग्जाम ले लिया जाएगा। इस सात मई के लिए हम लोग इस सेशन में पचास अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे, जो आपको सीधा पेपर के जैसा पेपर छपा हुआ प्रश्न इस सेशन में मिलेगा। अब आप सभी के पास समय भी बहुत कम बच गया है, जितना समय बचा है उस समय को आप सभी रिवीजन में लगा दीजिए और रिवीजन ही आपको सफलता दिलाएगा। तो आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि आप सभी अब एकदम जोड़ तोड़ के साथ अपने रिवीजन सेशन के साथ जुड़िए और अपने स्टडी जितना भी मेहनत किए हैं वो रिवीजन आपका कहाँ तक गया है इस प्रैक्टिस सेट के साथ जुड़ करके क्वेश्चन को सॉल्व करके आप लगा लीजिए। और लास्ट में सभी लोग अपना अपना स्कोर हमें ज़रूर बताइए ताकि आप सभी का तैयारी किस लेवल तक है हमको पता चल सके। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करेंगे। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप सभी लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि बिहार पुलिस, बिहार दरोगा, बिहार पुलिस मद्य निषेध से संबंधित कोई भी वीडियो को अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए आते हैं हम लोग अपने पहले प्रश्न पे। जैसा कि आप सभी से पहला प्रश्न पूछा जा रहा है कि राउल इस्पात कारखाना किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया? तो इस प्रश्न का सही जवाब आप सभी ऑप्शन नंबर सी जर्मनी को ध्यान रखिएगा। ठीक, चलिए अगला प्रश्न आप सभी का दो नंबर, नाफ्ता झाकड़ी जल विद्युत परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? तो इस राज्य का नाम हिमाचल प्रदेश, आप सभी ऑप्शन बी को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न तीन नंबर है आप सभी का, भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन का अधिकार किस देश के संविधान से लिया गया है? तो न्यायिक पूर्वावलोकन का जो सिद्धांत है आप सभी का ध्यान रखिएगा वो ऑप्शन नंबर सी अमेरिका के संविधान से लिया गया है। ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न चार नंबर है, किस राजवंश के राजवंश के शासक शासनकाल में सर्वाधिक सोने के सिक्के जारी किए गए थे? तो यह जो सर्वाधिक सोने के सिक्के जारी किए गए थे ऑप्शन नंबर सी गुप्त वंश को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों को भारत से निकलने के लिए निकालने के लिए किससे सहायता मांगा था? तो यह जो सहायता मांगा था यानी कि प्रभावित था नेपोलियन बोनापार्ट, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। छह नंबर प्रश्न है, प्रत्येक वर्ष एड्स दिवस किस तिथि को मनाई जाती है? तो एड्स दिवस जो मनाया जाता है आप सभी ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी एक दिसंबर को मनाया जाता है। अगला प्रश्न सात नंबर, भारतीय संविधान में आपातकाल उपबंध किस देश के संविधान से लिया गया है? तो आपातकाल का उपबंध जो हो जाएगा आप सभी ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी जर्मनी के संविधान से प्रेरित है या लिया गया है।
अगला प्रश्न आठ नंबर, भारत में पिन कोड की शुरुआत कब हुई? तो देखिए भारत में जो है आपका पिन कोड की जो शुरुआत हुआ था ऑप्शन नंबर ए पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर को हुआ था, ध्यान रखिएगा। नौ नंबर प्रश्न है, छठी अनुसूची के तहत कौन एक ऐसा राज्य है जिसे जनजातीय प्रशासन के तहत सम्मिलित नहीं किया गया है? तो देख लीजिए आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, नौ नंबर प्रश्न का सही जवाब मणिपुर हो जाएगा, जो आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब, ठीक है। दस नंबर प्रश्न है, शहद का मुख्य अवयव कौन है? तो देखिए शहद का मुख्य अवयव का नाम बता दीजिएगा, ऑप्शन नंबर बी फ्रक्टोज को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न ग्यारह नंबर, भारत आने वाला पहला ब्रिटिश जलपोत का नाम आप सभी को बताना है। तो रेड ड्रैगन का नाम आप सभी लोग जानते होंगे, जो आपका ऑप्शन नंबर ए है, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है बारह नंबर, स्वराज्य शब्द का प्रयोग पहली बार कब किया गया? तो देखिए स्वराज्य शब्द का प्रयोग पहली बार ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ छह में किया गया था, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी का तेरह नंबर, संघ एवं राज्यों का वर्णन किस अनुसूची में किया गया है? तो संघ और राज्यों का जो वर्णन है आप सभी ध्यान रखिएगा, इसका थोड़ा ऑप्शन कट गया है, मैं आप सभी को आंसर बता देता हूं क्या होगा इसका सही जवाब। तो आप सभी लोग ध्यान रखिएगा इस प्रश्न का सही जवाब यानी कि तेरह जो आपका है ऑप्शन नंबर यानी कि पहली, यानी कि पहली अनुसूची में ही भारत एवं राज्यों का संघ का वर्णन किया गया है, ठीक है ना। चलिए देखिए चौदह नंबर प्रश्न है, संविधान संशोधन की पद्धति किस देश के संविधान से ग्रहण किया गया है? तो देखिए संविधान में संशोधन का बात किया जाए तो आप सभी ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा, दक्षिण अफ्रीका, ठीक है। अगला प्रश्न पंद्रह नंबर, गौतमी पुत्र शातकर्णी किस वंश का शासक शासक था? तो यह जो शासक था ध्यान रखिएगा सातवाहन वंश, ऑप्शन नंबर सी को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। सोलह नंबर प्रश्न है, गुरु अर्जुन देव किस मुगल शासक के समकालीन थे? तो यह जो समकालीन थे ऑप्शन नंबर डी जहांगीर का नाम आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। सत्रह नंबर प्रश्न है, होयसल शासकों की राजधानी कहाँ स्थापित था? तो देखिए होयसल शासकों की राजधानी जो हो जाएगा आपका यानी कि ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए द्वार समुद्र था, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आप सभी लोगों का अठारह नंबर है, एन एच वन किसे जोड़ता है? तो देखिए एन एच जो वन है अठारह नंबर प्रश्न का सही जवाब दिल्ली को अमृतसर से जोड़ता है, ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा। उन्नीस नंबर प्रश्न है, किस ग्रह पर सूर्य पश्चिम में उगता है और पूर्व में डूबता है? तो ग्रह का नाम ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, ऑप्शन नंबर सी शुक्र, और सर्वाधिक वलय वाला ग्रह इसे ही कहा जाता है, ठीक है ना। चलिए बीस नंबर प्रश्न है, संभाजी को फांसी किसके शासनकाल में दी गई थी? तो बीस का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी औरंगजेब का नाम आप सभी लोग जानते होंगे और ध्यान भी रखिएगा, ठीक है। चलिए इक्कीस नंबर प्रश्न है, भूमि सुधार संबंधित अधिकार का संबंध किस अनुसूची से है? तो भूमि संबंधी अधिकार जो आपका हुआ था आप सभी लोग ध्यान रखिएगा यानी कि नौवीं अनुसूची, ठीक है ना। चलिए जो कब जोड़ा गया था तो उन्नीस सौ इक्यावन आप सभी लोग ध्यान रखिएगा।
चलिए अगला प्रश्न क्या है, हमदर्द। देखिए हमदर्द पुस्तक के लेखक कौन है? तो हमदर्द पुस्तक के लेखक का हो जाएंगे option number A Mohammad Ali Jinnah, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है तेईस नंबर, नींबू रस का पीएच मान लगभग कितना होता है? तो नींबू के रस का पीएच मान आप सभी लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी दो पॉइंट चार होता है, ठीक है। चौबीस नंबर प्रश्न है, संवैधानिक पदों पर बैठे व्यक्तियों के वेतन भत्ते का वर्णन किस अनुसूची में वर्णित है? तो देखिए अनुसूची अगर पूछा जाए ना तो यानी कि आप सभी लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा, तो बी हो जाएगा, ठीक है ना, क्या हो जाएगा बी, द्वितीय अनुसूची, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी का पच्चीस नंबर, सिनकोना वृक्ष किस क्षेत्र में मिलते हैं? तो देखिए सिनकोना जो वृक्ष हो जाएगा ना आपका, आप सभी लोग ध्यान रखिएगा यह किस क्षेत्र में मिलता है? तो पच्चीस का सही जवाब आप सभी का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, विषुवतीय क्षेत्र में मिलता है, ठीक है। चलिए छब्बीस नंबर प्रश्न है, बारहवीं अनुसूची का संबंध किससे है? तो देखिए बारहवीं जो अनुसूची आपसे पूछा गया ना तो आप सभी लोग नगर पालिका को ध्यान रखिएगा, जो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब। अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर, ग्रीनविच रेखा कहाँ से गुजरती है? तो देखिए ग्रीनविच जो रेखा हो जाएगा यह पूछा हुआ प्रश्न है और यह गुजरती है option number D United Kingdom, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी का अट्ठाईस नंबर, रंगून किस नदी के तट पर स्थित है? तो देखिए रंगून जो हो जाएगा आप सभी लोगों का ऑप्शन नंबर सी इरावती नदी, आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। चलिए उनतीस नंबर प्रश्न है, पाक जल डमरू मध्य मध्य भारत के किस राज्य के नजदीक स्थित है? तो पाक जल डमरू जो हो जाएगा आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि उनतीस नंबर प्रश्न का सही जवाब तमिलनाडु, जो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही जवाब। अगला प्रश्न है तीस नंबर, पंचायती राज का संबंध किस अनुसूची से है? तो अभी बताए हुए हैं आप सभी लोग को याद ही होगा, ग्यारहवीं अनुसूची आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न इकतीस नंबर, कुकी जनजाति किस राज्य में निवास करती है? तो कुकी जनजाति जो हो जाएगा आप सभी लोगों का इकतीस का सही जवाब मणिपुर में निवास करती है, ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा। ड्यूस मार्क किस देश की मुद्रा है? तो ड्यूस जो मार्क हो जाएगा वो आप सभी लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी जर्मनी की मुद्रा है, ठीक है ना। चलिए लौह तत्वों का सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है, तो देखिए लौह तत्वों का सबसे अच्छा स्रोत जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पालक को माना जाता है, ठीक है ना। चलिए चौंतीस नंबर प्रश्न है, कोणीय वेग का इकाई क्या होता है? तो देखिए कोणीय वेग का इकाई रेडियन प्रति सेकंड होता है, ध्यान रखिएगा। पैंतीस नंबर प्रश्न है, रिचर्ड एटनबरो की फिल्म गांधी में महात्मा गांधी का अभिनय अभिनय किसने किया था? तो मतलब महात्मा गांधी का रोल किसने लिया था? तो पैंतीस का सही जवाब option number C Ben Kingsley का नाम आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। चलिए छत्तीस नंबर प्रश्न है, किसी राज्य के विधानसभा का सभापति अपना इस्तीफा किसे सौंपता है? तो देखिए विधानसभा का सभापति जो हो जाएंगे अपना इस्तीफा उपसभापति को सौंपते हैं, ऑप्शन नंबर सी को ध्यान रखिएगा।
सैंतीस नंबर प्रश्न है, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य किस देश के संविधान से लिया गया है? तो मौलिक कर्तव्य का बात किया जाए तो आप सभी लोग सोवियत संघ को नाम आप सभी ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए। अड़तीस नंबर प्रश्न है, दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी गोदावरी नदी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला प्रश्न उनचास नंबर, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान किस लिए प्रसिद्ध है? तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो हो जाएगा आप सभी का, तो आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बाघ के लिए, और कहाँ है कमेंट करके बताइए किस राज्य में है। चलिए चालीस नंबर प्रश्न है, चकमा किस देश में बोली जाने वाली भाषा एवं निवासी है? तो देखिए चकमा जो हो जाएगा आप सभी लोग ध्यान रखिएगा बांग्लादेश, ठीक है, जो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही जवाब। चलिए इकतालीस नंबर प्रश्न है आप सभी लोगों का, लिग्नाइट किसका एक प्रकार है? तो आप सभी लोग ध्यान रखिएगा कोयला का प्रकार है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न को आप सभी लोग देख लीजिए। बयालीस नंबर प्रश्न आप सभी लोगों का क्या है, प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाई जाती है? तो देखिए प्रवासी भारतीय दिवस जो मनाया जाता है यानी कि बयालीस का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी नौ जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी लोगों के लिए तैंतालीस नंबर, योग दिवस की स्थिति को मनाई जाती है? तो तैंतालीस का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए इक्कीस जून को मनाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का चौवालीस नंबर, महात्मा गांधी अपने जीवन काल में एक बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कहाँ पर बने गए थे? तो बेलगांव अधिवेशन, आप सभी लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए पैंतालीस नंबर प्रश्न है आप सभी लोगों का, देख लीजिए, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि अट्ठाईस फरवरी को मनाया जाता है, ठीक है। चलिए छियालीस नंबर प्रश्न है आप सभी लोगों का, टिहरी बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? तो टिहरी बांध जो हो जाएगा आप सभी लोगों का ऑप्शन नंबर डी उत्तराखंड में स्थित है, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न सैंतालीस नंबर, भारतीय भारतीयों के लिए महान सिल्क मार्ग को किसने आरंभ किया कराया था? तो देखिए यह जो आरंभ कराया था आप सभी लोग ध्यान रखिएगा कनिष्क का नाम ऑप्शन नंबर सी, ठीक। चलिए अगला प्रश्न अड़तालीस नंबर है, किस दो मुगल बादशाह ने अपना आत्मा आत्मकथा स्वयं लिखे थे? तो उन मुगल बादशाहों का नाम जो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी जहांगीर और बाबर, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है उनचास नंबर, वायुसेना दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो वायुसेना दिवस आपका आठ अक्टूबर को मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है लास्ट पचास नंबर प्रश्न है, किस विटामिन की कमी से यानी कि दांत हिलने लगते हैं? अगर विटामिन पूछा जाए ना तो आप सभी लोग ध्यान रखिएगा विटामिन सी की कमी से दांत हिलने लगते हैं। तो जैसा कि आज के इस सेशन में हम लोग 50 अति महत्वपूर्ण जीके जीएस के प्रश्नों को कवर किया है, जो आपका सीधा पेपर के जैसा एक पेपर ही आपको मैंने कवर कराया है। आपको अगर किसी प्रश्न को लेकर के किसी भी तरह का कोई डाउट है तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। सेशन अच्छा लगा हो तो सेशन को लाइक किए बिना मत जाइए, ठीक है, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत करना पड़ता है और एक लाइक बहुत ज़रूरी होता है, हम लोगों को मोटिवेट उससे मिलता है, ठीक है ना।
वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि कोई भी वीडियो को अपलोड किया जाएगा बिहार दरोगा, बिहार पुलिस, बिहार पुलिस मध्य से संबंधित तो उसका अपडेट आप सभी को नोटिफिकेशन के द्वारा मिल जाएगा। तो चलिए आज के सेशन को यहीं पर समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं अगले सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।